इस वीडियो में बात करेंगे पिता को पैतृक संपत्ति बेचने से कब नहीं रोक रोका जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर पिता कोई भी पैतृक संपत्ति बेचा बेचता है तो वहाँ पर पुत्र या अन्य घर के सदस्यों से पैतृक संपत्ति बेचने से कब नहीं रोक सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, जैसा कि मैंने कई वीडियो पैतृक संपत्ति बेचने को लेकर कई वीडियो बनाए हैं, उनमें मैंने बताया है कि पिता को पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार नहीं होता है। जी हाँ, बिल्कुल बात सही है, क्योंकि जब आप हिंदू विधि की मिथाचरा शाखा को पढ़ेंगे तो वहाँ पर स्पष्ट स्पष्ट रूप में यह कहा गया है कि पैतृक संपत्ति में पुत्र के होने के कारण, क्योंकि पैतृक संपत्ति में पुत्र का भी अधिकार होता है, उस पुत्र का अधिकार होने के कारण पिता का अधिकार जो होता है वो सीमित रह, सीमित रहता है, इसलिए पिता को पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार नहीं है। ये भी बात बिल्कुल सही है। लेकिन मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि पिता किन कंडीशंस में, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने एक अपने आदेश में कुछ कंडीशंस बताई हैं, उन कंडीशंस में पिता अपनी पैतृक संपत्ति जो है वो बेच सकता है और उसके पुत्र जो हैं वो कानूनी रूप से भी उसे नहीं रोक सकते। तो उसी मामले में मैं आज बात करूंगा कि किन कंडीशंस में पिता पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार होता है। इससे पहले मैं आपको बता दूं, यदि मान लीजिए आप इस टॉपिक से जुड़े किसी भी कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके पूछ सकते हैं। अगर मान लीजिए आप इस टॉपिक से जुड़ी आप मुझसे फ़ोन पर बात करके कोई राय लेना चाहते हैं तो आप कॉल मी 4 ऐप के थ्रू आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। कॉल मी 4 ऐप कैसे यूज़ करते हैं इसकी वीडियो मैंने बनाया है और वीडियो की लिंक जो है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई है। आते हैं अपने टॉपिक पर कि पिता को पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार कब होता है। सबसे पहले आप डिस्प्ले में देख सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार सिविल अपील नंबर यहाँ पे दिया गया है केहर सिंह बनाम नचतर कौर, और ऑर्डर जो है वो बीस आठ दो हज़ार अठारह का है। इसके अनुसार जो है कोर्ट ने कुछ दिशा निर्देश दिए हैं, कुछ ऐसी कंडीशंस दी हैं, कुछ ऐसे कंडीशन के बारे में बात की है जिनमें पिता अपनी पैतृक संपत्ति कानूनी रूप से बेच सकता है और पुत्र को वहां पर कोई भी रोकने का अधिकार नहीं है। तो चलिए जान लेते हैं कौन-कौन सी कंडीशंस हैं। सबसे पहले पिता का कर्ज चुकाने में, अगर कोई पिता पर कर्ज था और उस कर्ज को चुकाने में पैतृक संपत्ति बेची जाती है तो वहां पर कोई भी नहीं रोक सकता है। दूसरा है सरकारी देनदारी की, सरकारी देनदारी कई बार देखा होगा लोन होती है, मान लीजिए कोई संपत्ति पे लोन है या मान लीजिए पिताजी ने लोन ली थी, तो ऐसी कोई सरकारी देनदारी है तो वहां पर भी पैतृक संपत्ति बेची जा सकती है। अगला जो थर्ड पॉइंट है वो है परिवार के सदस्यों का भरण पोषण। परिवार के सदस्यों का भरण पोषण नहीं हो पा रहा है और भरण पोषण करने के लिए अगर संपत्ति बेची जाती है तो भी वहां पर पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार है, पुत्र या पुत्रियां वहां पर नहीं रोक सकती हैं। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है पुत्रियों के विवाह के लिए। पुत्रियों के विवाह के लिए भी पिता को पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार है, वहां पर उसे कोई भी नहीं रोक सकता है। नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है संपत्ति पर चल रहे मुकदमों के लिए। जैसे मान लीजिए कोई भी ऐसी संपत्ति है, पैतृक संपत्ति है जिस पर कोई मुकदमा चल रहा है और उस मुकदमे में जो भी खर्च आता है वो खर्च के लिए पैसा नहीं है, तो उस खर्च, उस पैसे के लिए भी पैतृक संपत्ति बेची जा सकती है और ऐसे में कोई भी पुत्र या पुत्री वहाँ पर नहीं रोक सकता है। और नेक्स्ट जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है बीमारी या इलाज के चलते। जैसे मान लीजिए माँ या पिता या मान लीजिए घर का कोई सदस्य बीमार है और वहाँ पे उसके इलाज के लिए दवाई के लिए पैसे नहीं, तो ऐसी कंडीशन में भी पिता को पैतृक संपत्ति बेचने का अधिकार है। और ऐसी कंडीशन में पुत्र या मान लीजिए घर का अन्य सदस्य जो है वो पैतृक संपत्ति बेचने से नहीं रोक सकता है। और वैसे भी अगर देखा जाए तो ये अधिकार जो है, ये कंडीशंस जो है वो बिल्कुल सही हैं। दोस्तों अगर मान लीजिए आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो ज़रूर करें। आपका कोई भी प्रश्न है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर अवश्य पूछें।